हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है अगेन आपके अपने चैनल पे। तो जैसे कि हमने लाइव में भी डिस्कस किया था, चलो आज से हम लोग एटलीस्ट वीकली एनालिसिस वगैरह स्टार्ट करने वाले। तो बिना कुछ देरी किए हुए जल्दी से फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आता हूँ बैंक निफ्टी पे। अगर हम लोग बैंक निफ्टी को यहाँ पे देखते हैं तो मैंने यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम ओपन किया हुआ है। मैं यहाँ पे सब लेवल्स निकाल देता हूँ। अगर आप बैंक निफ्टी को वीकली टाइम फ्रेम पे देखते हो तो क्लियर कट था, हम लाइव में भी डिस्कस कर रहे थे कि यहाँ पे एक डबल टॉप बना है, मार्केट ने एग्जैक्ट डबल टॉप बना के नीचे आ गया। अब यहाँ पे इसका एक लेवल कौन सा है, बैंक निफ्टी का एक लेवल दिख रहा है forty four thousand, forty three thousand six hundred. ये एक डाउन साइड में एक मेजर सपोर्ट दिख रहा है। तो अब आने वाले टाइम में हम लोग वीकली टाइम फ्रेम में किस तरह प्लान कर सकते हैं। देखो मार्केट में यहाँ से आपको पता है सेलिंग ऑलवेज फास्ट, इस तरह सेलिंग आ गई, बट कहीं ना कहीं इस लेवल पे forty three thousand six hundred, five hundred ये जो पूरा जोन है यहाँ पे कहीं ना कहीं बायर रेडी है, बायर इंटरेस्टेड है कि इस लेवल से हम लोग इसको बाइंग कर ले। तो यहाँ पे मार्केट में सेलिंग आ गई, एक रिट्रेसमेंट, एक यहाँ से एक बाउंस हो गया। ओके, अब, अब हमें चाहिए कि अगर यहाँ पे एक पैनिक सेलिंग आनी है, एग्रेसिव सेलिंग आनी है, तो ये जल्दी forty three thousand six hundred, five hundred ये लेवल निकाल के जल्दी मार्केट नीचे आ जाए। अगर, क्योंकि यहाँ पे अगर सेलिंग फास्ट नहीं आई तो चांसेस बहुत ज़्यादा है कि मार्केट अब अगेन यहाँ से एक बार बाउंस ले सकता है। तो अब हम लोग वीकली टाइम फ्रेम में किस तरह प्लान कर सकते हैं। देखो वीकली टाइम फ्रेम में मेरे हिसाब से अभी आज मार्केट के प्राइस है forty four thousand three hundred है ना। एटलीस्ट ये मार्केट forty four thousand seven fifty, eight hundred के ऊपर अगर निकलता है ना तो अगेन हम लोग यहाँ पे एक और बाइंग का प्लान कर सकते हैं। मेरे लिए ये जो पूरी रेंज है forty four thousand eight hundred से लेके forty three thousand six hundred, ये जो रेंज है ये पूरा साइडवेज का रेंज है। या यस, अगर आप ऑप्शन सेलर हो तो आप यहाँ पे सेलिंग कर सकते हो, बट बायर के लिए जो है ये आप ज़्यादा डायरेक्शनल यहाँ पे प्लान नहीं कर सकते हो। हर 200-300 पॉइंट के बाद मार्केट यहाँ पे रिवर्सल ले सकता है, जो कि आपने देखा है। तो ये लेवल रहेंगे बैंक निफ्टी के वीकली। अब मैं इसको वन डे के टाइम फ्रेम से ओपन कर देता हूँ, ये देख लो क्लियर कट दिख रहा है कि ये ऊपर से यही लेवल है और डाउन साइड में ये जोन। मार्केट ने पूरा का पूरा लास्ट एटलीस्ट दो वीक इसी जोन में निकाल दिए। अगर इसी जोन में रहता है तो ये इसी तरह साइडवेज रहेगा। तो मेरे लिए ये जो जोन रहेगा पूरा का पूरा ये नो ट्रेडिंग जोन है। अगर आपको चाहिए कि आप डायरेक्शनल ज़्यादा पॉइंट के लिए प्लान करते हो तो, तो अप साइड में निकल रहा है तो ये forty four thousand eight hundred, seven fifty के ऊपर निकल जाए और डाउन साइड में क्लियर कट है कि forty three thousand eight hundred वगैरह। ये वन डे के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब हम लोग आते हैं कि फिफ्टीन मिनट्स में इसमें कैसे प्लान कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे fifteen minutes time frame open कर दिया। हमें लास्ट टाइम कल क्या दिखा, मार्केट ने यहाँ पे गैप डाउन ओपन हो गया, यहाँ से सेकंड हाफ में इसने ब्रेकआउट करके बस एक कैंडल के साथ अगेन यहाँ पे एक पैनिक सेलिंग रिजेक्शन टाइप आ गया। ये कब हुआ था, अगर आप इसकी हिस्ट्री निकालोगे तो ये लास्ट आई थिंक तीन दिन पहले सेम यहाँ पे मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया था।
देन सेकंड यहाँ पे फिर से एक बार सेलिंग आ गई। उसके नेक्स्ट डे क्या हुआ, मार्केट गैप अप ओपन हो गया और इसने यहाँ पे ब्रेकआउट कर दिया। ये ट्यूसडे का दिन था। तो क्लियर कट आपको सेटअप दिख रहा है। मेरे लिए अगर मार्केट कल यहाँ पे कहीं पे भी 44,400, 450 कहीं पे भी ओपन होता है, जैसे ये 500 के लेवल निकाल देगा अप टू 700, ये फाइव, फाइव हंड्रेड, फाइव फिफ्टी के ऊपर निकलता है तो 700 का मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा अगर ये मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो, ठीक है। डाउन साइड में क्लियर कट है, आपको लेवल नीचे सपोर्ट दिख रहा है कि 44,200 का ये सपोर्ट है। अगर ये मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो 44,200 के बाद नीचे बट इसका अगेन सपोर्ट है 44,000, उसके नीचे है 43,800। मतलब हर 200 पॉइंट के बाद, मैं इसलिए आपको कह रहा हूँ कि डायरेक्शनल यहाँ पे नहीं मिल सकता है। हर 200 पॉइंट के बाद डर है कि मार्केट कहीं बाउंस हो जाए, कहीं बाउंस हो जाए। तो अगर आपको प्लान भी करना है तो ये दो लेवल्स रहेंगे, यहाँ से बाउंस एक्सपेक्टेड है। अगर मार्केट कल इसी जोन में रहता है तो 500 के लेवल के बाद अगेन हम लोग 700 और देन अपसाइड में प्लान करेंगे। अगर मार्केट कल बहुत बड़ा गैप अप ओपन होता है तो, अगर ये मार्केट कल 500 वगैरह के ऊपर गैप अप ओपन हो गया तो मैं वेट करूंगा कि एटलीस्ट ये मार्केट 500 के ऊपर सस्टेन हो जाए। एटलीस्ट 15 मिनट्स के कैंडल अगर इसके ऊपर क्लोज होती है तभी प्लान करेंगे, नहीं तो अगेन मार्केट यहाँ से रिजेक्शन लेके फिर यहाँ पे वोलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है। क्या होगा अगर मार्केट कल अगेन गैप डाउन ओपन हो गया? देखो अगर मार्केट कल गैप डाउन ओपन हो गया तो फिर हम लोग यहाँ पे 44,000 तक का लेवल का वेट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर ये 150 180 पॉइंट्स का गैप डाउन ओपन होता है तो 44,000 अगेन एक सपोर्ट लेवल है। अगर मार्केट कल अगर 44,000 के नीचे भी गैप डाउन ओपन होता है तो यस, देन यहाँ पे एक काइंड ऑफ बाउंस मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इस मार्केट से कि इस रेंज में जो है ये मार्केट हमें चाहिए कि कंटिन्यूसली इस तरह 3 दिन, अगर मार्केट को सेलिंग के लिए आना है तो ये मार्केट कंटिन्यूसली 3 दिन सेलिंग के लिए आ जाए, जो कि नहीं आ रहा है। तो हर बार एक बाउंस सपोर्ट लेवल से यहाँ पे बाउंस एक्सपेक्टेड है। तो मेरे लिए चाहिए कि अगर आप यहाँ पे 200-200 पॉइंट का छोटा-छोटा टारगेट ले, लेते हो और इस लेवल का ब्रेकडाउन का वेट करते हो या फिर इस लेवल का ब्रेकआउट कर लेते हो, ब्रेकआउट का वेट करते हो, तो ये थोड़ा सा सेफ रहेगा, ठीक है। तो सिंपल है, अगर मार्केट कल यहाँ से स्लाइड स्लाइड गैप अप वगैरह भी हो गया तो 500 के लेवल के बाद 700 तक के टारगेट्स के लिए वेट करेंगे हम लोग, है ना, क्लियर कट। अब हम लोग आते हैं निफ्टी पे। निफ्टी, निफ्टी को मैंने यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम में ओपन कर दिया, ठीक है। अगर हम लोग निफ्टी को वीकली टाइम फ्रेम में ओपन करते हैं तो निफ्टी यहाँ पे क्लियर कट दिख रही है कि इसने, ये देख लो, ये जो स्विंग बना रही थी इसने अपने प्रीवियस स्विंग को ब्रेक नहीं किया। मैं आपको लाइव में भी कहता हूँ, यहाँ से ही बाउंस होके जा रही है। तो निफ्टी कहीं ना कहीं मुझे स्ट्रांग दिख रही है। वीकली टाइम फ्रेम में निफ्टी अगर 800 की लेवल वगैरह निकालती है ना, 19,800, देन हम लोग अपसाइड में अगेन शार्पली बाइंग देख सकते हैं। तो वीकली में मेरे लिए निफ्टी 19,500 के ऊपर जब तक है तब तक मैं इसमें बुलिश ही रहूँगा। अगर ये 500 के नीचे आती है तब हम लोग इसको दिखेंगे, नहीं तो 500 के ऊपर है तब तक निफ्टी बुलिश ही है।
उसके बाद मैं इसको one day time frame open कर देता हूँ। यहाँ पे मार्केट ने नीचे से अगर आप इसमें ट्रेंड लाइन डालना चाहते हो तो ट्रेंड लाइन भी डाल सकते हो। ये एक चैनल में है ना, निफ्टी हमें क्लियर कट दिख रहा है एक चैनल में। अगर ये चैनल का ब्रेकडाउन करता भी है तो 500 लेवल से एक बार बाउंस एक्सपेक्टेड है। अगर 500 के लेवल निकाल दी देन हम लोग डाउन साइड में प्लान कर सकते हैं। तो वनडे में है जो 19,800 850 के ऊपर निफ्टी निकलती है तो उसके ऊपर का टारगेट 20,000 और देन इसके ऊपर गैप, ये जो गैप पेंडिंग है, तो ये लेवल का वेट करेंगे हम लोग। अब उसके बाद मैं आता हूँ फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम में। Fifteen minutes time frame same, यहाँ से अगर आपको इसको चैनल में डालना है आप चैनल में डाल सकते हो फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम के हिसाब से। ये एक चैनल में है ना, यहाँ से अप साइड में ये चैनल, तो क्लियर कट है कि निफ्टी फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम में एक चैनल में चल रही है। ये चैनल के ब्रेकडाउन के बाद या ब्रेकआउट के बाद ही प्लान करेंगे। तो मेरे लिए निफ्टी का कल का ब्रेकआउट लेवल रहेगा 19,850, मतलब मतलब निफ्टी 780, 800 वगैरह के ऊपर कहीं पे भी ओपन होती है तो जैसे ही ये 850 के लेवल निकाल देगी हम लोग यहाँ पे अपसाइड में प्लान करेंगे। तब तक नहीं, तब तक निफ्टी में वेट एंड वॉच है। डाउन साइड में एटलीस्ट एटलीस्ट इसको 680 के नीचे आने दो, देन हम लोग 500 वगैरह टारगेट का वेट कर सकते हैं। एटलीस्ट ये 680 के नीचे आना चाहिए, तभी हम लोग इसको डाउन साइड प्लान कर सकते हैं। अब हम लोग आते हैं मिड कैप। ये मिड कैप मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मिड कैप अगर हम लोग यहाँ पे वन डे टाइम फ्रेम के हिसाब से देखते हैं, एक second, sorry monthly time frame के हिसाब से देखते हैं, तो मिड कैप देख लो, mid cap one two three four five six seven, seven continuously green candle है। अब कहीं ना कहीं यहाँ पे एक काइंड ऑफ डोजी मार्केट बना रहा है, तो यहाँ से एक्सपेक्टेड है कि आने वाले एक, एक महीने या फिर उसके बाद निफ्टी में एक आध रेड कैंडल, एक काइंड ऑफ पुल बैक आ सकता है। तो अगर हम सॉरी मिड कैप में डायरेक्शनल बाइंग का प्लान कर रहे हो तो यहाँ पे थोड़ा रुक जाओ। मैं यहाँ पे बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा कि आपको यहाँ पे बाइंग करना चाहिए। मार्केट को एक छोटी सी रिट्रेसमेंट देने दो। ये वन साइड अप साइड चल रहा है, तो मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से मिड कैप में एक रिट्रेसमेंट पेंडिंग है, अगर वो आना आता है तभी हम लोग इसको एग्रेसिवली बाइंग का प्लान करेंगे। मेरे लिए मिड कैप में एक सेलिंग आ सकती है as per one month time frame. Okay, so friends ये हमारा वन डे के हिसाब से वीकली एनालिसिस था। अगर आपका रिस्पॉन्स यहाँ पे अच्छा आता है तो मैं ट्राई करूँगा आपको वन डे में भी, मतलब डेली मार्केट एनालिसिस भी आपके सामने पोस्ट करूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी तो उसको लाइक कर देना, और जैसे मैंने आपको लाइव में भी प्रॉमिस किया था कि हमारे जो पेंडिंग वीडियो जो सीरीज है वो भी हम लोग स्टार्ट कर देंगे। तो आपका रिस्पॉन्स कैसे आता है वो देखना है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका ध्यान रखो। Thank you.